आप सब लोग जानते हैं कि दिल्ली में जब मेट्रो आई थी, तो बहुत सारे ऐसे लोग थे, मिडल क्लास, अपर मिडल क्लास, जिन लोगों ने अपनी अपने स्कूटर, अपने अपनी गाड़ियां छोड़ के और मेट्रो से सफर करना चालू किया। दीरे-दीरे मेट्रो में इतनी ज़्यादा भीड़ होने लगए कि कुछ लोग फिर वापस अपनी गाड़ी और अपने स्कूटर पर आगए। अब जो लोग बसों में ट्रैवल करते हैं, अब दिल्ली में बसों की संख्या भी काफी ज़्यादा बढ़ गई है। बसों में कोई बहुत जादा भीड़नी होती जो हम लोगों ने अभी सर्वे कराया। लेकिन फिर भी एक लोगों की दिमाग में वो है कि बसें बसों में आप देखेंगे अक्सर केवल लोवर मिडल क्लास या लोवर क्लास के लोग, एकनॉमिक क्लास के लोग ट्रैवल करते हैं तो मिडल क्लास और अपर मिडल क्लास को भी अपनी अपनी गाड़ियां छोड़के अबसों में ट्रैविल करने के अंकिरेज करने के लिए ये स्कीम लाई जा रही है जिसके तहु tends प्रिम्यम बसेज़ लक्शरी बसेज़ उनके एग्रिगेटर्स को लाईसेंस दीये जाएंगे ताकि एक license holder कम से कम 25 बसे कम से कम 25 लग्जरी बसे लेके आएगा और वो लग्जरी बसे दिल्ली की सड़कों पर चलेंगी यह लग्जरी बसे सभी एर कंडिशन होंगी कम से कम 9 seat से ज्यादा होनी चाहिए मतलब 9 seat कम से कम छोटी बस में 9 seat होंगी बाकी में बड़ी में और ज्यादा होंगी इन बसों में वाइफाई होगा जीपियस होगा cctv होगा standing allowed नहीं होगी हर एक को seat मिलेगी और seat भी digitally मिलेगी आप अपनी seat एप होगा हर एक उसका और आप उनके एप पे जाके अपनी seat बुक कर सकते हैं जो seat चाहें जैसे हम airlines में booking करते हैं वो seat बुक कर सकते हैं payments केवल digital होंगे और वहां पर बस के अंदर आपको टिकेट नहीं मिल सकती ऐसा नहीं कि बस रुक रुक के जाएगी और आपको केवल digital payments होंगी और जहां से आप कहेंगे वहीं से आपको बस पिक अप करें इससे हमें उमीद है बिकॉज काफी अच्छी अंदर आराम दे बस होगी comfort ह होगा defined time होगा चलने का पहुंचने का तो हमें उम्मीद है कि बहुत लोग इन अपनी गाड़ियां छोड़के इन बस में आएंगे और इससे दिल्ली की यातायात विवस्था बहतर होगी traffic कम होगा और pollution air pollution कम होगा इसमें जो बसेज होंगी वो अगर CNG बसेज हैं तो वो तीन साल से पुरानी नहीं होने चाहिए जो बसेज इलाओड होंगी और जो नई बसेज एक जनवरी दो हजार पच्चिस के बाद एक साल डेड़ साल के बाद जो नई बसेज इसमें इंट्रड्यूस हो सकती हैं वो क कोई लाइसंस फीस नहीं ली जाएगी वो एंकरेज करने के लिए ताकि ज्यादा से ज्यादा इलेक्टिक बसेज आएं एक इस पॉलिसी की खासियत यह है कि इन इस बसेज का रूट हम डिसाइड नहीं करेंगे इन बसेज का रूट मार्किक डिसाइड करेंगी जहां उनको लगता है कि ज्यादा उनको सवारी मिल सकती हैं वो बसे उन एरियाज में ज्यादा चलेंगी तो जाहिर तोर पे उन एरियाज के अंदर ट्रैफिक ज्यादा है वो कम होगा तो आटोमाटिकली उन एरियाज के अंदर ट्रैफिक कम होगा उसे जो भी रूट वो डिसाइड कर आपरेटर जो है, accept एक ही condition है, कि हमारा DTC का और AC बसे का जो peak fare है, उससे कम नहीं होना चाहिए, उससे ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि यह luxury buses है, तो उससे कम नहीं होना चाहिए, यह ऐसा नहीं होगी, यह DTC के साथ वो compete करने लग जाए.